Good evening friends, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel code on biology में। और आज वेडनेसडे है और आज समय हो गया है कोड ऑन एग्ज़ाम अपडेट का। इस सीरीज का ये तीसरा एपिसोड है। आज हम लोग बात करने वाले हैं इसमें कि लास्ट 10 दिनों में DBT में क्या क्या पढ़ें और कैसे पढ़ें, क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सेक्शन ए में कैसे बेहतर मार्क्स ला सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, पूरा अंत तक देखिए, आपको ज़रूर इससे लाभ मिलेगा। तो हम सब जानते हैं कि DBT ने अभी तक एग्ज़ाम पोस्टपोन करने के लिए कोई भी ऐसी बात नहीं की है। तो 30 जून का उसका एग्ज़ाम है, एडमिट कार्ड भी आ गया है और आज तारीख है 17, यानी कि आपके पास 3 दिन और 7 दिन, 10 दिन पढ़ने का समय अभी भी शेष बचा हुआ है। 17 से लेके 29 तक आप पढ़ सकते हैं। अगर आपके शहर में नहीं है तो आपको ज़रूर दूसरे जगह जाना होगा, इसलिए टारगेट लगा सकते हैं आपकी 17 से 29 तक पढ़ें। सबसे पहले जो हमें जानना चाहिए एग्जाम में जाने से पहले वो है इसका कट ऑफ। तो कैटेगरी 1 में 2017 से लेके 2019 तक का कट ऑफ हमने आपको दिखाया है यहाँ पे। 2017 में जनरल का कट ऑफ 160 था और 2018 में कम होके ये 141 हो गया और अचानक से ये बढ़ के 2019 में 181 हो गया था। EWS का पहले प्रावधान ही नहीं था, 2019 में इसका प्रावधान आया और इसका कट ऑफ 175 था। उसी तरह OBC का 122 था, 110 था और 162 था। उसी तरह शेड्यूल कास्ट के लिए 100 था और फिर 18 में 95 हो गया था और 19 में 154 हो गया था। शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 81 था 2017 में, 18 में 71 और 19 में 148 हो गया था। उसी तरह डिफरेंशियली एबल के लिए 66 था और 48 और 152। मतलब इससे यह अनुमान लगाया जा सकता है कि ज़रूरी नहीं है कि इससे कट ऑफ घटे या ज़रूरी नहीं है कि बढ़े, डिपेंड करेगा नंबर ऑफ कैंडिडेट और कितना आपने उसमें सही किया है। इस बार जो आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपके मन में ये बातें होनी चाहिए। अगर आप जनरल से हैं तो आपके लिए 190 का टारगेट लेकर आप ज़रूर चलें। उसी तरह इसके लिए 180 का, 170 का, 160, 150 और इसके लिए फिर से 160 का, इतना का टारगेट लेके आपको इस बार एग्ज़ाम हॉल में जाना है। कैटेगरी 1 क्यों कह रहे हैं? कैटेगरी 1 का मतलब है कि इस एग्ज़ाम में पास होने के बाद आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर एडमिशन लेते हैं PhD में तो आपको फेलोशिप आसानी से मिल जाएगी।
वही कैटेगरी 2 की अगर बात करें हम लोग कट ऑफ का, तो जनरल में 152 था, 135 था और 171 था। ऐसे ही हर एक कैटेगरी में अगर देखें तो 2019 में इसका कट ऑफ बढ़ गया था। इसका एक कारण यह भी है कि पहले 2018 तक इसमें सिर्फ बायोटेक्नोलॉजी वाले ही फॉर्म फिलअप करते थे, लेकिन 2019 से लाइफ साइंस के लिए ये ओपन कर दिया गया। मतलब किसी भी ब्रांच के आप हों लाइफ साइंस से तो आप भर सकते हैं, कुछ ब्रांच को छोड़कर, जैसे एग्रीकल्चर है और कुछ ब्रांच है उसको छोड़कर आप भर सकते हैं। कैटेगरी 2 का क्या मतलब है? अगर आप इसमें पास करते हैं, यानी कि अगर आपका रिजल्ट कैटेगरी 2 में आता है, तो वैसे प्रोजेक्ट जो DBT sponsored है, अगर आप वैसे प्रोजेक्ट में ज्वाइन करते हैं जिसको DBT fellowship देती है या DBT sponsor कर रही है, तो उस स्थिति में आपको फेलोशिप के इतना ही अमाउंट दिया जाएगा जितना नेट गेट JRF को दिया जाता है, और ये कम्प्लीटली डिपेंड करेगा। अब जो दूसरा बात हम लोगों को जानना है वो है क्वेश्चन पैटर्न। तो क्वेश्चन पैटर्न बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप सब जानते हैं कि इसमें दो सेक्शंस होते हैं। सेक्शन ए में 50 क्वेश्चंस होते हैं और वो 50 वो कंपलसरी होते हैं और एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का होता है, यानी कि 150 मार्क्स का ये हुआ। सेक्शन बी में बहुत सारे एरिया हैं बायोटेक्नोलॉजी से स्पेसिफाई किया हुआ, जैसे कि plant biotechnology, animal biotechnology, agriculture biotechnology. तो इससे 150 क्वेश्चंस रहते हैं जिसमें से आपको सिर्फ 50 अटेम्प्ट करने हैं अपने एरिया का, और एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का होता है, ये भी तो 150 मार्क्स का हुआ। यानी कि टोटल क्वेश्चन 200 होते हैं जिसमें से 50 सेक्शन ए से, 50 सेक्शन बी से 100 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, और टोटल 3 मार्क्स का होता है एक एक क्वेश्चन, तो 300 मार्क्स का एग्जाम आपका हो गया। अब अगर सेक्शन ए की वही बात करें तो सेक्शन ए में जो सिलेबस है वो क्या है? General science, mathematics, chemistry, general aptitude, analytical, quantitative ability, general biotechnology. ये जो ETC का टर्म है और जनरल बायोटेक्नोलॉजी और जनरल साइंस का, ये ब्रॉड एरिया है। इसको समझने के लिए कि एक्चुअली में जनरल बायोटेक्नोलॉजी और जनरल साइंस से कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, चलिए एक बार क्वेश्चन रिव्यू पर गौर करते हैं। तो हमने देखा कि सिंपल मैथमेटिक्स और जनरल एबिलिटी से 2016 में 7 क्वेश्चन आए थे, 2017 में 6 और 2018 में 7 क्वेश्चन आए थे। वहीं केमिस्ट्री से सॉल्यूशन और मोल कॉन्सेप्ट से 3 क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर साल आते हैं, और एंजाइमोलॉजी से 5 क्वेश्चन आए थे 2016 में, 17 में 4 और 18 में 5, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि 5 क्वेश्चन इससे एवरेज आते हैं। वहीं जीन कॉन्सेप्ट और इनहेरिटेंस से 5 क्वेश्चन और 17 में 2 क्वेश्चन, 18 में 3 क्वेश्चन। अगर एवरेज लेके चलें तो 4 क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। यानी कि हम ये समझ पा रहे हैं कि जो सेक्शन ए का सिलेबस आपको दिया है, general science, mathematics, chemistry, general ability, analytical, quantitative ability, general biotechnology, ETC, इन सभी का एक अपना सिलेबस आपको तैयार करना होगा क्वेश्चन के आधार पर। हमने आपके लिए कुछ टॉपिक सेलेक्ट किए हैं जो आपके लिए हेल्पफुल होगा। 7 टॉपिक हैं ऐसे जिसमें कि बायोकेमिस्ट्री से क्वेश्चंस रहते हैं, जेनेटिक्स से भी क्वेश्चन रहते हैं जैसे कि जीन कॉन्सेप्ट है या इनहेरिटेंस है, और बायोटेक्नोलॉजी से तो क्वेश्चन रहती हैं, जनरल बायोटेक्नोलॉजी, सेल बायोलॉजी से भी क्वेश्चन रहते हैं, सिग्नलिंग वगैरह से, इम्यूनोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी और न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन जो कि बायोलॉजी में आपका न्यूमेरिकल है उसको आप ज़रूर पढ़ें। 2019 में पिछले साल हमने कुछ वीडियो DBT के लिए बनाया था, अगर आप देखना चाहें तो उसे देख सकते हैं, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है DBT का 2008 से 2018 के बीच में कुछ क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया था और उसकी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात की थी। उसी तरह से कॉन्सेप्ट ऑफ एंजाइम काइनेटिक्स पे DBT special हमने एक वीडियो बनाया था जिसको आप देख सकते हैं। और पिछले साल हमने एक वीडियो बनाया था कि 5 दिनों में क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, अच्छे स्कोर कैसे करें, आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। एक्चुअली 2019 में हमने बनाया था। एक और वीडियो है हमने बनाया था पिछले साल DBT के लिए, how to solve the BET DBT question, और इसमें हमने काइनेटिक्स और इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस को हल किया था। एक और इम्पोर्टेंट वीडियो है आपके लिए जिसमें था कि how to solve DBT BET question based on DNA digestion with restriction enzyme, इससे संबंधित जो क्वेश्चन आए थे प्रीवियस ईयर में उसको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किया था। इसके बाद था मोल कॉन्सेप्ट एंड सॉल्यूशन पे एक वीडियो बनाया था। डिस्क्रिप्शन में मैं सभी का लिंक अवेलेबल करा दूंगा, आप चाहें तो यहाँ से भी कुछ चीज़ें सीख सकते हैं, कुछ चीज़ें जान सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं एक एक करके उन सभी टॉपिक्स का, जैसे कि बायोकेमिस्ट्री में आपको क्या पढ़ना चाहिए, तो आप प्रोटीन पढ़ लें, स्टैंडर्ड अल्फा हेलिकल कन्फर्मेशन पढ़ लें, एंजाइम एंड कार्बोहाइड्रेट पढ़ लें, lipid, nucleotides, glycolysis, citric acid cycle, photosynthesis and nitrogen fixation. ये वो टॉपिक हैं जिसको आपको छोड़ के नहीं जाना चाहिए, एटलीस्ट एक बार आप इसको ज़रूर देख लें, इससे क्वेश्चंस रहते हैं। दूसरा है हमारा जेनेटिक्स। तो जेनेटिक्स में क्या पढ़ें, जैसे कि मेंडेलियन इनहेरिटेंस और उसका डेरिवेटिव्स और उसका एक्सेप्शन, ये तीनों चीज़ आपको देख लेना चाहिए। Linkage map and tetrad analysis, mapping with molecular marker, mapping by using the somatic cell hybrid.
Polygenic inheritance, heritability and its measurement, QTL mapping, इसको ज़रूर पढ़ें, इससे क्वेश्चन रहता है। इसके बाद mutation type, homologous and non homologous recombination, और साथ साथ आप ये भी पढ़ लें कि साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन क्या है। जनरल बायोटेक्नोलॉजी में आप क्या पढ़ें? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, इससे क्वेश्चन आता ही है। हमने आपको बताया कि पिछले साल हमने वीडियो बनाया था जिसमें से इससे संबंधित सारे क्वेश्चंस को हमने हल किया था, जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए थे DBT में। इसके बाद आप वेक्टर पढ़ लें जैसे प्लाज्मिड, और जीन क्लोनिंग स्ट्रेटजी पढ़ लें, जीन ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ लें, marker, tissue culture and application of recombinant techniques, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं बायोटेक्नोलॉजी के लिए। इसके बाद है चौथा नंबर में सेल बायोलॉजी। सेल बायोलॉजी में आपको क्या पढ़ना चाहिए? Cell signalling, cell cycle, cell surface, cancer and protein sorting. और इम्यूनोलॉजी में आप एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर पढ़ लें, इससे ज़रूर एक क्वेश्चन रहता ही है। इसके बाद एंटीजन एंटीबॉडी कंट्रैक्शन, जो भी उसका इंट्रैक्शन का टेक्निक है जैसे कि इलाइजा वगैरह, ये सब ज़रूर देख लें आप। और ये भी देख लें कि कौन सा डिजीज के लिए कौन सा इम्यूनोलॉजिकल टेस्ट किया जाता है, इससे भी क्वेश्चन रहता है। इसके बाद माइक्रोबायोलॉजी में अगर आएंगे तो देखेंगे कि virus, metabolism, growth and fermentation से क्वेश्चन आता है। फर्मेंटेशन को बिल्कुल भी ना छोड़ें, यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं। और लास्ट में आ जाता है आपका न्यूमेरिकल पोर्शन। तो न्यूमेरिकल केमिस्ट्री में आता है जनरल केमिस्ट्री से, जैसे कि मोल कॉन्सेप्ट हो गया या मॉलिक्यूलर वेट वगैरह से क्वेश्चन जो आता है। पीएच आप पढ़ लें, सेल ग्रोथ पढ़ लें, रिकॉम्बिनेंट डीएनए पढ़ लें। इसमें क्वेश्चन आता है कि डाइजेशन करने के बाद ये कितना केबी का होगा, दूसरा फ्रेगमेंट कितना केबी का होगा। इसके बाद आपको पढ़ना है calculating genotypic frequency and Hardy Weinberg equation को। मोल कॉन्सेप्ट के लिए एक वीडियो है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप देख सकते हैं। और अब सबसे इम्पोर्टेंट बात कि how to achieve the goal, कैसे इसको पाएँ जबकि सिर्फ 10 दिन बचे हैं। तो सबसे पहला कि आप मैक्सिमम टाइम जितना दे सकते हैं डेली उतना समय पढ़ने में लगाइए। सजेशन तो है कि आप 14 घंटा लगाइए, लेकिन ये किसी के लिए पॉसिबल है, किसी के लिए नहीं है, क्योंकि हम में से कुछ जो हैं वो पीएचडी में इन्वॉल्व हैं जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, कुछ अभी एमएससी पास किए हैं जो पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो मेरा कहना इतना ही है कि आप मैक्सिमम टाइम जितना दे सकते हैं DBT के लिए उतना समय दीजिए। 30 जून को एग्ज़ाम है तो आप 28 जून तक तो पढ़ सकते हैं। इसका सेंटर बहुत जगह नहीं है, पटना जैसे शहर में भी इसका सेंटर नहीं है। आपके शहर में है कि नहीं, हम लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और दूसरी बात है कि सिलेबस को कवर करने की कोशिश कीजिए।
ऐसा नहीं कोई पोर्शन छोड़ दें, सेक्शन ए का कोई भी पोर्शन ना छोड़ें, सेक्शन बी में जो आपका स्पेसिफिक पार्ट है उसी को करें। हमेशा आपके पास एक स्टडी प्लान होना ज़रूरी है, और जब आपके पास एक स्टडी प्लान हो तो अलग अलग सब्जेक्ट का जो आपका वीक है, जो आपका स्ट्रॉन्ग है, उसको एक लिस्ट बनाइए और उसी हिसाब से उसमें समय का डिस्ट्रीब्यूशन कर दीजिए। इतना समय इस सब्जेक्ट में देना है और इतना समय इस सब्जेक्ट में देना है। और सबसे ज़रूरी बात कि जब भी आपको ऐसा लगे कि अब नहीं हो सकता, हमने बहुत पढ़ लिया, तो ऐसा नहीं पढ़ने छोड़ देना है, मतलब कि थोड़ा देर तक आप आराम कर लीजिए। अगर स्लीपी फील कर रहे हैं, अगर सोने का मन कर रहा है, थोड़ा सो लीजिए, फिर जब उठिए तो लेजी मत बनिए, उठिए और फिर पढ़ना शुरू कीजिए। मिला जुला के इन सभी बातों का सिर्फ एक ही बात है कि आप जितना ज़्यादा समय एक प्लान्ड वे में दे सकें DBT के लिए, उतना समय दीजिए और एक प्लानिंग के साथ आगे बढ़िए। सब पढ़ना ज़रूरी नहीं है एग्ज़ाम में पास करने के लिए, वो पढ़ना ज़रूरी है जो आता है, और इसके लिए वो जानना ज़रूरी है कि क्या आता है, और इसके लिए आपके पास एक फुल प्रूफ प्लान होना चाहिए। उस प्लान को बनाने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि क्वेश्चन का मोड क्या है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है। इन सभी को जब आप जान लेंगे तो आप एक बेहतर प्लान बना पाएंगे। अगर आप बना पाते हैं तो ठीक है, अगर आप नहीं बना पाते हैं तो हम ज़रूर आपकी मदद करेंगे। आप codonbiology@gmail.com पर भी हमसे सहायता ले सकते हैं या हमारे वेबसाइट ncibb.org.in पर जाकर भी इस तरह की जानकारियाँ पा सकते हैं। अब एक इम्पॉर्टेंट बात कि पढ़ने के बाद याद नहीं रहता, तो कैसे याद रखें? तो सबसे पहले तो समझिए कि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट आना चाहिए। यही है जो आपको याद रखने में मदद करेगा चीज़ों को। बेसिक कॉन्सेप्ट, किसी भी बड़े चीज़ को पढ़ने से पहले उसका बेसिक कॉन्सेप्ट को जानना ज़रूरी है। इसके बाद कि पिक्टोरियल फॉर्म में याद रखें। जब आप चीज़ें पढ़ते हैं तो कोई भी टॉपिक जब पढ़ रहे हैं तो साथ में कॉपी रखिए और उसका एक पिक्टोरियल फॉर्म तैयार कीजिए अपने से कि क्या आप पढ़ रहे हैं, कैसे उसका फंक्शन होता है, उसका कार्य प्रणाली क्या है, उसका रेगुलेशन कैसे होता है, उसका एक पिक्टोरियल फॉर्म बनाइए अपने से और फिर वो आपको याद रहेगा। अगर पिक्टोरियल फॉर्म तैयार नहीं होता है तो हो सकता है उसका चार्ट तैयार हो कि इस रिएक्शन के बाद ये रिएक्शन है, इसका ये इंटरमीडिएट होता है, ये प्रोडक्ट होता है, यानी कि आपका लिखा हुआ एक टेबल होना चाहिए, एक चार्ट होना चाहिए जिसमें आप कंपैरेटिव स्टडी भी कर सकते हैं कि ADNA BDNA है तो इसका क्या स्ट्रक्चर होता है, इसका क्या साइज होता है, इसका क्या स्ट्रक्चर होता है, इसका क्या साइज होता है। जब कंपैरेटिव स्टडी करते हैं किसी चीज़ का तो वो ज़्यादा समय तक याद रहता है, यानी कि उसका एंटागोनिस्टिक फीचर को आप मन में लाकर याद कर सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि how to avoid the negative marking in entrance exam. बहुत से स्टूडेंट के साथ क्या होता है कि आपने जितना सही बनाया है वो आपके रिजल्ट के लिए पर्याप्त है, लेकिन कुछ गलतियां होती हैं, कुछ क्वेश्चन सिली मिस्टेक ऐसे होते हैं जिसके वजह से रिजल्ट नहीं हो पाता। मतलब अगर आपने वो नहीं किया होता तो आपका रिजल्ट हो जाता, लेकिन चूंकि वो कर दिया है तो पॉजिटिव मार्क्स में भी वो और नेगेटिव चला जाता है और फिर रिजल्ट नहीं हो पाता। तो how to avoid the negative marking in entrance exam. तो सबसे पहला चीज़ कि आपको कट ऑफ का आइडिया होना चाहिए, जो हमने आपको टारगेट दिया है, बता दिया है कि आपको कितना टारगेट लेके इस बार एग्जाम में जाना है। उस कट ऑफ के माध्यम से आप ये एस्टिमेट कर लें कि अप्रॉक्सीमेट हमको कितना मार्क्स का सॉल्व करना है। अगर उतना तक आप पहुंच जाते हैं तो फिर कोई भी क्वेश्चन एक्स्ट्रा सॉल्व मत कीजिए जिसमें आपको डाउट हो। एकदम अवॉइड कीजिए आंसर करने का वैसे सभी क्वेश्चंस के लिए जो आप श्योर नहीं है। गेस मत कीजिए, हो सकता है गलत हो और आपका इस रिजल्ट में से वो निगेटिव आपको पीछे ले जाए, क्योंकि अगर आपने उतना मार्क्स अचीव कर लिया जितना चाहिए तो हो सकता है वही कट ऑफ हो, इसलिए चांस मत लीजिए। और सबसे पहले आप इजी क्वेश्चंस अटेम्प्ट कीजिए, इससे टाइम बचेगा आपका। एक बार आप पूरा क्वेश्चन जो है इजी क्वेश्चन बनाते हुए आगे बढ़िए और फिर उसको काउंट कर लीजिए और फिर जो है उससे बाद जो क्वेश्चन आता है वो सब आप बनाने का प्रयास कीजिए। पहले अगर आप हार्ड क्वेश्चन में फंस जाएंगे, बाद में दिमाग थक जाता है अंतिम समय में और फिर इजी क्वेश्चन भी भारी लगने लगता है। और बिल्कुल भी स्ट्रेस मत लीजिए वहाँ पे एग्जाम के बीच में, और कंसंट्रेशन बनाए रखें। ये दोनों आपस में एंटागोनिस्टिक, अगर स्ट्रेस लेंगे तो कंसंट्रेशन नहीं बनेगा, इसलिए स्ट्रेस ना लीजिए, कंसंट्रेशन बनाए रखिए। और जब आप पूरा पेपर सॉल्व कर लें तो एक बार आप क्रॉस चेक जरूर करें अपने आंसर शीट का। कभी कभी क्या होता है कि आप सोचे रहते हैं, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम है तो उसमें बहुत सारा ऑप्शन है कि mark for preview, answered, unanswered. तो कभी कभी क्या होता है कि हम लोग लगा देते हैं मार्क फॉर प्रीव्यू और फिर लास्ट में समय बिल्कुल भी नहीं बचता और उसको हम लोग प्रीव्यू नहीं कर पाते। इसीलिए आप जब पूरा कंप्लीट सॉल्व कर लें तो एक बार रीचेक करें आपको जो क्वेश्चन आता है उसमें आपने सही सही मार्क किया है कि नहीं किया है। I hope कि आपको इससे मदद मिलेगी। और अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं या आप कमेंट करना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, क्योंकि मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूं और उसके जवाब भी देता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आज के लिए इतना ही, शुभ रात्रि। Thank you so much for watching the video.